Hello everyone, this is Shilpi. Welcome to Oliveboard. So in this video we are going to discuss Bolt monthly current affairs for the month of April 2022. So आने वाले जो भी आप लोगों के एग्जाम्स रहेंगे वहाँ से यहाँ पर जो क्वेश्चंस हम डिस्कस करेंगे वो आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। सो बिना देरी करें हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। Okay, so these are the topics. अगर आप लोगों ने अभी तक BOLT का पीडीएफ डाउनलोड नहीं करा है तो आई वुड रिकमेंड यू कि आप लोग कमेंट सेक्शन में जाइए, वहाँ पर आपको पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा। हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही ये रहता है, तो आपको जिस भी लैंग्वेज में आप कंफर्टेबल हो उसमें आप लोग इसको डाउनलोड करके एक बार खुद से ज़रूर पढ़ना। ओके, और उसके बाद आप वीडियो देखोगे तो आपको अच्छे से चीज़ों को समझ में आएंगी। अब हम डिस्कस करते हैं बैंकिंग एंड फाइनेंस से। सो आरबीआई टर्न्स 87 और marches on its 88th year. So 87 years complete हो चुके हैं इस साल 2022 में आरबीआई को इस्टेब्लिश किए हुए। आरबीआई एक्ट 1934 के तहत इसको इस्टेब्लिश करा गया था और कब हुआ था? सो 1 अप्रैल 1935। हिल्टन यंग कमीशन जो था उसने रिकमेंड करा था कि आरबीआई बनाया जाना चाहिए। पहले इसका हेडक्वार्टर था कोलकाता में और उसके बाद 1937 में मुंबई में शिफ्ट करा। कभी कभार ऐसे बेसिक से क्वेश्चंस आपसे पूछ लेते हैं, तो जो भी ईयर्स रिलेटेड हैं आपके बैंकिंग से या फिर कोई भी एक्ट से, तो वो आप लोग ज़रूर ध्यान रखना। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको सारे एक्ट याद रखने हैं, जो आपके इकोनॉमिक्स और बैंकिंग से रिलेटेड एक्ट हैं आपको सिर्फ वो याद रखने हैं। फिर आगे देखते हैं, HDFC Bank adjudged best performing bank in SHG linkage by NRLM, Ministry of Rural Development, Government of India. So पहले तो एनआरएलएम का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन। ठीक है, अब इसके तहत जो सेल्फ हेल्प ग्रुप लिंकेज की बात करी जा रही है उसमें HDFC bank को बेस्ट बैंक का जो हम कह सकते हैं अवार्ड है वो दिया गया है। ओके, फिर उसके बाद आगे देखते हैं, यहाँ पे देखिए एक पाँच हज़ार रुपये का विड्रॉल कैप लगाया गया है सुश्रुति सौहार्द सहकार बैंक पे। ये एक कोऑपरेटिव बैंक है और आप देखोगे ज़्यादातर जो गड़बड़ी अगर आज के टाइम पे देखने को मिल रही है किसी भी एडमिनिस्ट्रेशन में तो वो कोऑपरेटिव बैंक्स में ही सबसे ज़्यादा मिलती है, क्योंकि कहीं ना कहीं इस पे आरबीआई का उतना कंट्रोल नहीं होता जितना कि बाकी बैंक्स पे होता है। ओके, सो यहाँ पर अब आरबीआई ने रेस्ट्रिक्शंस लगाई हैं कि 5000 से ज़्यादा जो पैसे हैं वो विड्रॉ नहीं किए जा सकते। कहाँ का बैंक है ये? सो बैंगलोर का। फिर नेक्स्ट है April 6 to 8, the first bi-monthly monetary policy of 2022-23, RBI keeps rate unchanged. तो देखिए अब जब मैं वीडियो बना रही हूँ तो आरबीआई ने अभी रिसेंट में ही परसों ही, आज सिक्स्थ है तो जहाँ तक मुझे ध्यान आ रहा है फोर्थ मई को ये जो आरबीआई के गवर्नर थे शक्तिकांत दास, उन्होंने एक प्रेस मीट करा और वहाँ पर जो भी रेट्स वगैरह हैं जो डिस्कस करे हैं आरबीआई के पैनल ने उनको डिस्क्लोज करा है, तो अब रेट जो है वो बढ़ा दिए गए हैं। तो ये जो न्यूज़ है ये पहले का है, इसलिए यहाँ पर जो रेट्स हैं वो आप याद मत करना। ओके, तो फिर और अच्छा ये भी है कि जो बाय मंथली मॉनेटरी पॉलिसी है तो बाय मंथ नाम से ही समझ में आ रहा है कि हर दूसरे महीने में आती है, ठीक है। और इस साल की ये पहली थी, तो साल तो हमारा जनवरी में शुरू हुआ, तो फिर हम ये क्यों कह रहे हैं पहली थी, क्योंकि जो हमारा फाइनेंशियल ईयर है वो अप्रैल से ही शुरू होता है, फर्स्ट अप्रैल से इंडिया में फाइनेंशियल ईयर शुरू होता है, तो उसके हिसाब से ये first bi monthly monetary policy इस बार आई। ओके, इसके अलावा अब जो नई रेपो रेट है वो 4.4% करी है। इसके अलावा आपका एसडीएफ करा गया है 4.15% और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी 4.65% करा है।
और वहीं जो हमारा नया सीआरआर कैश रिजर्व रेशियो जो रखा है वो है आपका 4.5 परसेंट। फिर नेक्स्ट देखते हैं RBI starts SDF to raise effective policy rate. तो एसडीएफ का मतलब पहले तो आपको जान लो, स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी। तो इसका जो फंक्शन है वो कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं आपका रिवर्स रेपो रेट जैसा ही है। जब भी आरबीआई को मार्केट से लिक्विडिटी को एब्जॉर्ब करना होता है तो वो रिजर्व रेपो रेट को बढ़ा देती है, आपने ये देखा होगा, ठीक है। इससे क्या होगा, जो भी पैसा होगा अगर रेट बढ़ा दी गई तो बैंक्स क्या करेंगे, वो पैसा आरबीआई के पास में पार्क करेंगे। तो फिर आप कहोगे जब उसमें भी यही होता है और एसडीएफ में भी यही हो रहा है तो फिर इनमें डिफरेंस क्या है? तो देखिए एसडीएफ में क्या है, आप यहाँ पर देखो, it seeks to suck out excess liquidity in the system but without offering without offering any collateral to banks. तो बैंक को यहाँ पर कोई भी कोलेटरल नहीं दिया जाता। अब आप यहाँ पर देखो, मैंने सिर्फ नेट पे सर्च करा था एसडीएफ एंड रिवर्स रेपो, तो यहाँ पर if you guys can see both SDF and reverse repo rate are used by the central government to absorb liquidity in the system. The difference is through reverse repo operations, the RBI needs to deposit collateral or government securities to borrow from commercial banks, जबकि एसडीएफ में आरबीआई को ऐसा कुछ नहीं करना पड़ता, कोलेटरल की जरूरत नहीं होती। तो हो सकता है अगर आप इंटरव्यू देने जाओ तो वहां पर आपसे इस तरीके के क्वेश्चन पूछ लें, तो हमेशा ये कोशिश करिए आप लोग Current Affairs का कोई भी क्वेश्चन आपका बैंकिंग से रिलेटेड है तो उसको आपका जो कॉन्सेप्ट है वो भी आपको समझना है, ना कि सिर्फ उसको रटना है चीज़ों को, ठीक है। क्योंकि अगर आप हो सकता है रट के जो अपना मेंस एग्जाम है वहाँ पे कोई क्वेश्चन आ गया और आपने टिक कर लिया, लेकिन अगर आपने कॉन्सेप्ट नहीं समझा तो जब आपसे ओरली क्वेश्चंस पूछे गए तो फिर आप आंसर नहीं कर पाओगे। ओके, फिर अब हम आगे देखते हैं, जस्ट अ सेकेंड, ओके हाँ, नेक्स्ट है Carbon Card launches new pay out product for startup and SMBs. So Carbon Card क्या है, एक कॉर्पोरेट कार्ड प्रोवाइडर है and an emerging neo bank for the new stage startups and SMBs. तो यहाँ पर ये एक नियो बैंक भी है और साथ ही साथ एक कॉर्पोरेट कार्ड प्रोवाइडर भी है। तो उसने एक नया पे आउट प्रोडक्ट है वो लॉन्च करा है स्टार्टअप्स के लिए। तो इससे क्या होगा, जो सैलरी पेमेंट्स वगैरह करनी होंगी स्टार्टअप्स को वो काफ़ी ईजिली और एक क्विक मेथड के थ्रू वो कर सकेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट है Karnataka Vikas Grameen bank launches new deposit scheme. तो कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक जो है, पहले तो इसके चेयरमैन कौन है, चूंकि ये न्यूज में है तो आप इसके चेयरमैन याद रखिएगा, पी गोपी कृष्णा।
तो यहाँ पर क्या किया है, एक नया डिपॉजिट स्कीम लॉन्च करा है जिसका नाम है विकास सीरीज संपत 1111। तो ये क्या है, ये किस तरीके का डिपॉजिट है जहाँ पर इंटरेस्ट रेट जो है वो 5.7% मिलेगा पब्लिक को और वहीं सीनियर सिटीजन्स को 0.5% और ज़्यादा मिलेगा, 6.2%, ठीक है। और कितने दिनों के लिए, सो 1111 दिनों के लिए जब डिपॉजिट करोगे तो आपको इतना रिटर्न वहां पर मिलेगा, लगभग हो गया आपका तीन साढ़े तीन साल का। ओके, फिर नेक्स्ट है RBI NBFC UL and NBFC ML to have compliance function by April 1, CCO by October 1, 2023। तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपसे फुल फॉर्म आजकल पूछ लिए जाते हैं, जो भी चीज़ न्यूज़ में चल रही है उसकी। जैसे कि अभी SBI Clerk में एक एग्जाम पूछा, एक एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा था कि डेफ जो था उसका फुल फॉर्म आप क्या है, तो ये क्या था कि उसी समय न्यूज़ में आया था तो उसका फुल फॉर्म पूछ लिया। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको किसी भी चीज़ का जो भी हम पढ़ रहे हैं उन सबके फुल फॉर्म याद रखने की ज़रूरत है। ओके, एक बार सर्च करते हैं, देखिए DEF in RBI depositor education and awareness fund scheme, और इसको इस्टेब्लिश करा गया था <clears throat> by RBI in 2014 for promotion of depositors interest. मतलब जो भी आप देखिए नाम से ही समझ में आ रहा है कि जो भी डिपॉजिटर हैं, जो बैंक के साथ में अपना पैसा डिपॉजिट करते हैं, उनके, उनको अवेयरनेस फैला, उनके लिए जो अवेयरनेस है उसको स्प्रेड करना, जिससे कि उनको अपने जो भी इकोनॉमिक राइट्स हैं और you can say जो भी बैंक से रिलेटेड उनके राइट्स हैं उनके बारे में समझ हो। Okay, so depositor education and awareness fund scheme. तो जो भी आपके शॉर्ट फॉर्म फुल फॉर्म आपको जो भी न्यूज़ में दिख रहे हो उनको आप लोग एक बार ज़रूर सर्च करना। तो यहाँ पर हम देखते हैं आरबीआई ने क्या करा है, एनबीएफसी यूएल और एनबीएफसी एमएल। तो यूएल क्या है अपर लेयर और एमएल क्या है मिडिल लेयर, ठीक है। तो आप एक बार सिर्फ नेट पे सर्च करो एनबीएफसी यूएल, ठीक है, एंड एनबीएफसी एमएल आरबीआई। अब ये सब मैं आपको इसलिए बता रही हूँ जिससे कि कई बार ऐसे क्वेश्चंस आते हैं जो आपको कंपाइलेशन में नहीं मिलेंगे। हो सकता है कि ये जो हम चीज़ पढ़ रहे हैं ना, यहाँ से एक भी क्वेश्चन ही ना आए और आपसे वो कुछ चीज़ पूछ ले कि एनबीएफसी यूएल में इसमें से क्या-क्या प्रावधान होते हैं, तो वो आपको खुद से समझ में आना चाहिए कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। जैसे कि मैंने ये डाला NBFC UL and NBFC ML, तो यहाँ तो कुछ भी एज सच नहीं निकल के आया, कंप्लायंस वगैरह ही आ रहा है। तो हम ये लिख देते हैं डायरेक्शंस कि क्या-क्या डायरेक्शंस हैं आरबीआई के उनसे रिलेटेड। ओके, ये एक मास्टर सर्कुलर खोल के आ रहा है, जस्ट अ सेकेंड। और ये सब मैं आपको इसलिए बताना चाह रही हूँ सो that कि आप लोगों को समझ पाए कि आपको कौन सी चीज़ें पढ़नी है और कौन सी चीज़ें छोड़नी है। NBFC UL,
ये कुछ एक फिर से रेगुलेटरी फ्रेमवर्क आ रहा है इसमें। <clears throat> ओके, सो ये काफ़ी बड़ा सा खुला है यहाँ पर एक, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये अभी हमारे इस पर्टिकुलर चीज़ से रिलेटेड काम का है। तो फिर हम नेक्स्ट देखते हैं। हम्म, देखिए ये आ गया framework for scale based regulation for NBFCs. So पहले अगर आप 2016-17 में एग्जाम देते तो हो सकता है आपसे एनबीएफसी का ही फुल फॉर्म पूछ लेते, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। यहाँ पर अगर हम पूरा पढ़ें, regulatory structure of NBFCs shall comprise, shall comprise of four layers based on their size, activity and perceived riskiness. ठीक है, NBFC in the lowest layer shall be known as NBFC base layer. ठीक है, जो चार तरीके से बांटा गया है चार लेयर्स में, एक हो गई आपकी बेस लेयर, फिर है आपकी NBFC middle layer and then upper layer shall be known as, ये उनके नाम लिखे हैं, और फाइनल एक एनबीएफसी है जिसका है नाम टॉप लेयर। तो हो सकता है वो आपसे यही पूछ ले कि इसमें से फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ को लाइन से लगा दो आप। ठीक है, अब अगर आपने ये नहीं पढ़ा होगा तो चलो बेस तो आप लगा लोगे, लेकिन अपर और टॉप लेयर में हो सकता है आप कंफ्यूज हो जाओ। तो ये याद रखना है कि किन किन लेयर्स में बटी हुई है। फिर यहाँ पर देखिए, अब ये base layer, middle layer, upper layer है, तो ये आप थोड़ा थोड़ा पढ़ना। जैसे कि टॉप लेयर का अगर हम देखें तो यहाँ लिखा है कि जो टॉप लेयर है उसे कायदे से एम्प्टी रखना है, वहां पर कोई भी चीज़ नहीं डालनी है। ठीक है, फिर उसके बाद बेस लेयर में क्या है, non deposit taking NBFCs below the asset size of thousand crore. तो आप देखो जो अभी हम BOLT का पीडीएफ पढ़ रहे हैं उसमें ये चीज़ नहीं थी क्योंकि वो Current Affairs से रिलेटेड है, लेकिन आपको यहाँ पे स्टैटिक भी पढ़ना पड़ेगा अगर आप चाहते हो कि आप अपने एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स लेकर आ पाओ। तो नॉन डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसी जिनका एसेट साइज थाउजेंड करोड़ से कम होता है वो बेस लेयर में आती हैं। नॉन डिपॉजिट कौन सी होती है, जो डिपॉजिट नहीं लेती। ओके, फिर हम यहाँ पर देखते हैं मिडिल लेयर में कौन सी आती है, all deposit taking NBFC irrespective of size, यानी कि जो भी मिडिल लेयर में आएंगी एनबीएफसी वो ऐसी होंगी जो कि डिपॉजिट लेती हैं। ओके, इसके अलावा non deposit taking NBFC with asset size of thousand crore and above, तो ऐसी नॉन डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसी जिनका एसेट साइज थाउजेंड करोड़ या फिर उससे ऊपर है वो भी मिडिल लेयर में आएंगी। तो आपसे ऐसा क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसीज है वो किस लेयर में आती हैं, base layer, middle layer, upper layer, top layer या फिर नन ऑफ दीज। तो उसका आंसर होगा आपका कौन सा, नॉन डिपॉजिट बेस लेयर में और डिपॉजिट टेकिंग मिडिल लेयर में। ठीक है, फिर यहाँ पर आप देखिए अपर लेयर की कौन सी है, those NBFCs which are specifically identified by Reserve Bank as warranting enhanced regulatory requirement based on set parameters and scoring methodology. तो यहाँ पर तो क्या है कि वो मेथड्स की बात कर रहे हैं, तो फिर ये क्वेश्चन आपसे अपर लेयर का नहीं पूछेंगे क्योंकि यहाँ पे क्या है एग्जैक्टली कोई फिगर नहीं मिल पा रहा है। तो ये सारी चीजें क्या है आपको खुद से पढ़नी पड़ेंगी अगर आप लोग चाहते हो आपके अच्छे मार्क्स आए तो। फिर जैसे एक ये है एनबीएफसी पी टू पी, अब आपसे ये पूछ लिया पी टू पी का यहाँ पे क्या मतलब है, तो ये आपका peer to peer. Okay, NBFC A क्या होता है, बिल्कुल ऐसा क्वेश्चन आ सकता है और आया भी है पिछले अगर आप छह सात महीनों के जो भी पेपर्स देखो।
कि एनबीएफसी एए का फुल फॉर्म क्या है, तो एए का मतलब यहाँ पर है अकाउंट एग्रीगेटर, ठीक है। फिर अगर ऐसा पूछ लिया एनओएफएचसी में एफ क्या है, तो एनओएफएचसी का मतलब है non operative financial holding company, okay. तो ये सारी चीजें देख लेना आप। और इसको सर्च करने के लिए आपने देखा ही है मैंने क्या डाला था, एनबीएफसी आरबीआई यूएल करके, ओके। चलिए वापस चलते हैं, यहाँ देखते हैं HDFC bank to raise 50,000 crore via bonds, reappoints Renu Karnad as director. तो एचडीएफसी बैंक ने ये बोला है या ये डिसाइड करा है कि वो मार्केट से 50,000 करोड़ रुपए उठाएंगे, ठीक है, बॉन्ड्स के जरिए बॉन्ड्स इशू करेंगे और इतना पैसा मार्केट से लेंगे वो, और रितु करना सॉरी रेणु कर्नाड को डायरेक्टर के तौर पे अपॉइंट करा है, ओके। फिर नेक्स्ट है Kotak Mahindra bank launches Kotak F Y N. तो यहाँ पर कोटक महिंद्रा बैंक ने कोटक एफ वाई एन लॉन्च करा है, जो कि बिजनेस बैंकिंग और जो कॉर्पोरेट क्लाइंट्स हैं उनसे रिलेटेड है, यानी कि जो बेसिकली जो पैसे वाली पार्टीज हैं उन लोगों के लिए है, कॉर्पोरेट्स के लिए है ये, ठीक है। तो हम देखो ये वाला जो क्वेश्चन है ना, ये लगभग हंड्रेड परसेंट बच्चे जो भी थोड़ा भी सीरियसली तैयारी कर रहे हैं वो लोग कर लेंगे। अब जो हमने पहले पढ़ा एनबीएफसी यूएल क्या है, एनबीएफसी ए क्या है, ये हर कोई बच्चा नहीं पढ़ेगा। तो अगर आप ऐसी चीजें पढ़ के जाओगे तो आप दो तीन मार्क्स का एज जो है वो गेन कर पाओगे, ओके। तो नेक्स्ट है world's first crypto backed crypto backed payment card launched by Mastercard and Nexo. तो दुनिया का पहला क्रिप्टो बैक्ड, क्रिप्टो से बैक्ड यानी कि किसी की बैकिंग मिल रखी है, इस तरीके का जो पेमेंट कार्ड है वो पहली बार लॉन्च हुआ है। किसने करा है? मास्टर कार्ड ने और नेक्सो ने। तो ये तो आपका बेसिक रोट लर्निंग का क्वेश्चन हो गया। <clears throat> नेक्स्ट है Chinese banks continue to dominate ICICI latest IT ICICI latest Indian entrant among top banks in APAC. तो एपैक यानी एशिया पैसिफिक, तो यहाँ पर टॉप फिफ्टी बैंक्स की एक लिस्ट जारी करी गई और ये थी एसेट साइज के अनुसार, ठीक है। तो यहाँ पर इंडिया का जो बैंक है लेटेस्ट एंट्री करी है इसने आईसीआईसीआई बैंक ने, और सबसे ज्यादा बैंक्स हैं इसके तो कहाँ के, तो चाइना के, ठीक है। किसने रिलीज करी थी रैंकिंग ये? S and P global market intelligence ने। फिर नेक्स्ट है IPPB India post payments bank launches Fincluvation. तो फिनक्लूवेशन क्या है? फिनटेक स्टार्टअप कम्युनिटी। यहाँ पे आप देखो Fincluvation is a joint initiative to collaborate with fintech startup community to co create and innovate solution for financial inclusion. तो फिन से हो गया आपका फिनटेक, ठीक है, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी, और क्लूवेशन, तो ये हो गया आपका, हम कह सकते हैं इंक्लूजन। तो फाइनेंशियली लोगों को आ, हमें कहीं ना कहीं जो टेक्नोलॉजी है उससे जोड़ना है, उसके लिए ये है, ठीक है। ये यहाँ पर लिखा हुआ है को क्रिएट एंड इनोवेट सॉल्यूशंस। तो फाइनेंशियली लोगों को बैंकिंग सिस्टम में कैसे लेकर आया जाए उसके लिए टाई अप करेंगे यहाँ पर किसके साथ में, ऐसे टेक्नोलॉजी जो कि फाइनेंशियल सेक्टर में काम करते हैं, टेक्नोलॉजी कंपनीज बेसिकली, ठीक है। <clears throat> फिर नेक्स्ट है RBI launches business sentiment assessment survey. So पहले तो ये ध्यान रखना, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है कि बिजनेस सेंटिमेंट असेसमेंट सर्वे कौन लॉन्च करता है इंडिया में, ऑप्शन आपको ऐसे दे देंगे नीति आयोग या फिर किसी कंपनी का नाम दे दिया, ठीक है, या फिर दे दिया कि statistics organisation of India NSO, ऐसे क्वेश्चन आपसे इस तरीके के ऑप्शन बनाए जा सकते हैं। तो ध्यान रखना कि ये करता है आरबीआई लॉन्च करता है इसको। और इंडस्ट्रियल आउटलुक सर्वे कौन लॉन्च करता है, तो वो भी आरबीआई करता है। तो वो अभी करने जा रहा है, तो वही इसमें न्यूज़ लिखी है, आपसे ये नहीं पूछेंगे कि अभी क्या कर रहे हैं, लेकिन ये याद रखना कि कौन लॉन्च करता है। द नेक्स्ट है RBI sets 3 year deadline for non individual borrowers to obtain legal entity identifier codes. So LEI, legal entity identifier, पहले तो इसका आप लोग फुल फॉर्म ध्यान रखना। फिर इसको बनाया किसने है, सो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन जो है उसने इसे डेवलप करा है, ठीक है। और ये क्या है, 20 कैरेक्टर का एक अल्फा न्यूमेरिक कोड है। ऑप्शन में ये भी पूछ सकते हैं कि 11 डिजिट का है, 12 डिजिट का है, ठीक है, अल्फा न्यूमेरिक है या फिर कुछ इसमें सिर्फ डिजिट्स हैं या फिर अल्फाबेट्स हैं। सो ये 20 कैरेक्टर का एक अल्फा न्यूमेरिक कोड होता है। और यहाँ पर क्या होता है कि देखिए क्यों यूज हो रहा है बेसिकली ये। अच्छा, एक क्वेश्चन इसमें ये भी बन सकता है कि इसे कौन-कौन ले सकते हैं, तो ये इंडिविजुअल्स के लिए नहीं है, नॉन इंडिविजुअल बोरोवर यानी कि जो कंपनीज वगैरह हैं उसके लिए डेडलाइन सेट करी है। अब क्या है कि अगर कोई कंपनी है जो फॉरेन से ट्रांजेक्शन कर रही है तो उसके लिए ये रिक्वायर्ड है, क्योंकि अगर नॉर्मल कोई भी कंपनी है इंडिया में काम कर रही है तो उसने अगर अपना बिजनेस खोला है तो जो भी उसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं वो तो सब कुछ बैंक के साथ में डिपॉजिट होते हैं, तो फिर इसकी क्या ज़रूरत है, क्योंकि ये फॉरेन कंपनी के साथ में ट्रांजेक्शन करने के लिए यूज़ होता है, ठीक है। अब यहाँ पे डेडलाइन पढ़ लेते हैं कि क्या-क्या दी गई है। So those with exposure above 25 crore will get, will have to get LEI code on और बिफोर थर्टीएथ अप्रैल 2023। तो एक साल में यानी कि 2023 अप्रैल 30 तक 25 करोड़ से ऊपर जिनका भी एक्सपोजर है उन्हें एलईआई कोड लेना होगा। इसके अलावा 10 से 25 करोड़ का जिनका, जिनका एक्सपोजर है उनके लिए एक साल और बढ़ा दी गई टाइमलाइन, और जिनका 5 से 10 करोड़ का एक्सपोजर है उनके लिए 2025 तक की टाइमलाइन रखी है। तो ये आप लोगों को ध्यान रखना है। फिर नेक्स्ट है RBI issues new rules penalties for credit and debit card effective from July 1, 2022. So RBI, uh, sorry, banks with a net worth of rupees 100 crores and above are permitted to undertake credit card business either independently or in tie-up arrangement with other card issuing banks or NBFCs. तो ऐसे जो भी बैंक है जिनकी नेटवर्थ 100 करोड़ से ऊपर की है या 100 करोड़ है, वो जो क्रेडिट कार्ड का बिजनेस है वो अपना शुरू कर सकते हैं, या तो वो खुद से भी शुरू कर लें या फिर किसी के संग में टाई अप करके भी। ओके, इसके अलावा जो अर्बन कोऑपरेटिव बैंक है जिनकी नेटवर्थ 100 करोड़ की है तो यहाँ पर भी है, और उनके पास में सीबीएस भी है यानी कि कोर बैंकिंग सोल्यूशन, बेसिकली उनका जो भी सिस्टम है वो कंप्यूटराइज्ड है और वहाँ पर अवेलेबल है। ओके, तो वो भी क्रेडिट कार्ड इशू करते हैं, कर सकते हैं, लेकिन उनको आरबीआई का अप्रूवल लेने की ज़रूरत रहेगी। फिर नेक्स्ट है BHIM UPI goes live on NeoPay terminals in UAE. So यहाँ पर ये वाला जो क्वेश्चन है आपका भीम यूपीआई का, ये लगभग सब लोगों ने अभी तक पढ़ा होगा जो भी डेली Current Affairs कर रहे हैं। तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन मैंने अपने टेलीग्राम चैनल पे भी पूछा है, अगर आप चाहो तो उसे ज्वाइन कर सकते हो। मैं यहाँ लिख देती हूँ, शिल्पी कंचन 28, ये टेलीग्राम चैनल है, आप इसे ज्वाइन कर लेना। ओके, तो वहाँ पर इसी से ही रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा था, इसलिए मुझे एकदम से ये ध्यान आया। देखिए एक सेकेंड, देखिए भीम यूपीआई जो है इट को it has gone live on NeoPay terminals in UAE. So Neo, अब आप लोगों को ये तो पता होगा कि जो हमारा यूएई, यूएई के साथ में हमने अभी टाई अप करा है और हमारा जो यूपीआई सिस्टम है वो वहां पर भी चलेगा। तो इस इनिशिएटिव से क्या होगा ना <clears throat> कि जो भी इंडियन टूरिस्ट हैं, this initiative will enable Indian tourist to perform payments using BHIM UPI, which has emerged as the top preferred mode of payment of Indian citizens. तो देखिए फॉरेन में भी अगर आप जाओगे, एज इन यूएई में जाते हो, दुबई वगैरह में जाते हो, तो वहां पर भी आप जो पेमेंट है वो इसके थ्रू कर सकते हो। भीम यूपीआई का जो पेमेंट सिस्टम है वो वहां पर भी काम करेगा और इसके लिए नियो पे टर्मिनल्स के साथ में हमने टाई अप करा है। तो नियो पे जो है वो किसकी पेमेंट सब्सिडरी है, यही क्वेश्चन वहां पे भी पूछा गया था मैंने। तो नियो पे जो है it is the payment subsidiary of Mashreq bank. तो ये जरूर ध्यान रखना, ये यूएई का ही एक बैंक है। ओके, सो जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह प्रोवाइड करा है जिससे कि भीम यूपीआई यूएई में चल पाए, वो मशरेक बैंक ने प्रोवाइड करा है। ओके, और एनआईपीएल क्या है, तो एनआईपीएल है एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड, ये भी ध्यान रखना, ये इंटरनेशनल आर्म है एनपीसीआई की। फिर नेक्स्ट है, अच्छा एक क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपसे पूछती हूँ, आंसर जरूर करना है इसका। ई रूपी जो है उसको किसने डेवलप करा है या फिर किस आ, किस उसकी जो हम कह सकते हैं parent company, parent as in किसने उसको बनाया है, इसका आप लोग आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर करना। फिर नेक्स्ट है International Financial Services Authority issues framework for investment fund. तो IFSCA fund management regulation 2022, a fund management entity will be registered with IFSCA and will be able to manage different type of funds and schemes subject to meeting the eligibility criteria. तो यहाँ पर जो IFSCA है उसने अपना एक फ्रेमवर्क तैयार करा है, किसके लिए, इन्वेस्टमेंट फंड्स के लिए। ओके, सो बेसिकली आपको यहाँ पे यही ध्यान रखना है। तो नेक्स्ट एक पेनल्टी लगाई गई है, तो ये हजारों पेनल्टीज लगती हैं, आपको एक एक याद रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन कहीं पर अगर कोई डिफरेंट सा रीजन हो तो वो आप लोग ध्यान रख सकते हो। अब यहाँ तो सेक्शंस वगैरह दिए हैं तो ये आपसे नहीं पूछे जाएंगे। तो नेक्स्ट है SBI cards expand partnership with TCS to transform customer onboarding experience. Onboard करना क्या हो गया, जैसे कि मैं आपसे बोलूंगी कि आप लेट्स से कोई भी बैंक है, या फिर इसको इजी एग्जांपल से समझ लेते हैं, मैं Oliveboard आप लोगों को फ्री कंटेंट प्रोवाइड कर रहा है, फिर लास्ट में मैं आपसे बोलूंगी आप हमारा ये कोर्स ज्वाइन कर लो, तो ये कहीं ना कहीं ऑनबोर्डिंग हो गई, राइट। तो मतलब हम लोग यहाँ स्टूडेंट्स की ऑनबोर्डिंग कर रहे हैं, आपको ऑनबोर्ड लेके आ रहे हैं हमारे प्लेटफॉर्म पे, तो वही चीज़ हो गई आपका कि कस्टमर ऑनबोर्डिंग एक्सपीरियंस को और इम्प्रूव करने के लिए, उसको ट्रांसफॉर्म और बेटर बनाने के लिए एसबीआई कार्ड ने पार्टनरशिप करी है टीसीएस के साथ में। ओके, फिर है Airtel payments bank offer FD facility in tie with IndusInd bank. तो एयरटेल पेमेंट बैंक जो है उसने एफडी एफडी फैसिलिटी वो प्रोवाइड करेगा किसके साथ मिलकर, इंडसइंड बैंक के साथ में मिलकर। ओके, देन नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए इकोनॉमी में ज़्यादातर जो चीज़ें हैं वो आपकी रिलेटेड है यहाँ पर आपका जो फोरकास्ट रहेगा, ठीक है, कि जीडीपी कितनी रहेगी, वर्ल्ड बैंक ने क्या बोला, फिर आपका एसबीआई ने क्या बोल दिया, आईएमएफ ने क्या बोल दिया। तो ये आप रिसेंट का आपका जब भी एग्जाम हो उसके चार दिन पहले का पढ़ लेना। इसको हम अभी से करेंगे और आप रट भी लोगे तो इसका कोई फायदा नहीं रहेगा। ओके, यहाँ पे जो दो तीन न्यूज़ मुझे लग रही है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ। India is the only country among top ten steel producing nations to register growth in the production. कब? जनवरी टू मार्च का जो क्वार्टर था। तो इंडिया अगर टॉप टेन कंट्रीज की बात करें जो स्टील प्रोड्यूस करती है तो इंडिया उसमें से एकमात्र कंट्री था जिसने ग्रोथ यहाँ पर रजिस्टर करी है अगर जनवरी टू मार्च के क्वार्टर की बात करें तो। ओके, ये किसने बताया है? वर्ल्ड स्टील ऑर्गेनाइजेशन एसोसिएशन ने ये डाटा रिलीज करा है। तो अब आप लोग जल्दी से सर्च करो कि वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन का हेडक्वार्टर देख लो कहाँ पर है, अगर मिलता है तो ठीक है, नहीं मिलता तो कोई बात नहीं, लेकिन सर्च जरूर कर लेना, ठीक है। द नेक्स्ट है Reliance Industries become first Indian firm to hit 19 lakh crore market valuation mark. तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इंडिया की पहली कंपनी बन गई है रिलायंस इंडस्ट्रीज जिसने 19 लाख करोड़ का मार्केट वैल्यूएशन हिट कर लिया है। ओके, सो बिल्कुल ध्यान रखना है। और the market heavyweight stock jumped 1.85% to its record high 2827.10 on the BSE. So ये जो भी लोग मार्केट वगैरह में पैसा लगाते हैं उनको पता ही होगा 1.85% का इसने ग्रोथ जो है वो रिकॉर्ड करा था। ओके, इतना हो गया था इसका इसका शेयर का प्राइस। तो नेक्स्ट है core industries grow by 10.4% during financial year 21-22, steel, cement and natural gas lead the way. सबसे पहले यहाँ पे यही लिखा हुआ है कि जो कोर इंडस्ट्रीज हैं उन्होंने फाइनेंशियल ईयर 21-22 में 10.4% का जो ग्रोथ है वो रजिस्टर करा है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी कोई सा एग्जाम हुआ था आपका अक्टूबर में, आई एम नॉट श्योर कौन सा था वो, मीन्स शायद आईबीपीएस का था, उसमें एक क्वेश्चन पूछ लिया था कि कोर इंडस्ट्रीज ने अभी कितना ग्रोथ रजिस्टर करा है, वो भी क्वार्टर का पूछ लिया था उन्होंने, ठीक है। तो यहाँ तो आपसे ईयर का है तो ये बिल्कुल आ सकता है। एट कोर इंडस्ट्रीज होती हैं, एक बार सर्च करते हैं क्विकली कि कोर इंडस्ट्रीज कौन कौन सी है। जस्ट अ सेकेंड, ये क्या हो गया, okay, core industries of India.
अब मैं यहाँ पर चाहती तो मैं पहले से ही लिख के रख लेती यहाँ पर और आप लोगों को बता देती कि ये ये कोर इंडस्ट्रीज़ हैं, पर उससे आपको समझ में नहीं आता, जो भी स्पेशली न्यू स्टूडेंट्स हैं, कि आपको कौन सी चीज़ सर्च करनी है, कौन सी चीज़ नहीं सर्च करनी है। लीव। तो यहाँ पर हम देखते हैं coal, crude oil, natural gas, refinery products, fertilisers, steel, cement and electricity, ये हमारी 8 कोर इंडस्ट्रीज हैं। The 8 core industries comprise 40.27% of the weight of items included in the index of industrial uh, production. So IIP का फुल फॉर्म अगर पूछ लें तो ध्यान रखना इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन। इसका 40% जो है वो 8 यही वाली इंडस्ट्रीज जो है वो कंप्राइज करती हैं, या यही वाली इंडस्ट्रीज जो है हम कह सकते हैं उन्हीं का ही है वो। ओके, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। देन नेक्स्ट देखते हैं नेशनल Current Affairs की बात करते हैं। Nehru museum to be renamed as PM museum, तो प्रधानमंत्री संग्रहालय इसका नाम रखा गया है। और यहाँ पर क्या करा है, जितने भी प्राइम मिनिस्टर्स हैं उन्होंने जो भी काम किया है उनसे रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं उनको वहाँ पर संग्रहित कर दिया। पहले यहाँ पे सिर्फ नेहरू म्यूजियम था, ठीक है। सो काफ़ी कंट्रोवर्शियल भी था ये, बट अब कर दिया तो कर दिया। नेक्स्ट देखते हैं, ministry of, minister of state culture and external affairs Shrimati Meenakshi Lekhi inaugurates temple 360 website. So एक वेबसाइट इनॉग्रेट करी है मीनाक्षी लेखी जी ने। ये हमारी मिनिस्टर ऑफ स्टेट है, किसकी, कल्चर और एक्सटर्नल अफेयर्स की। सो मिनिस्टर ऑफ स्टेट तो ये हो गई, और वैसे हमारे कल्चर मिनिस्टर कौन है, सो इसका आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखना, ठीक है। एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर कौन है, सो एस जयशंकर। फिर यहाँ पे टेम्पल 360 एक वेबसाइट है where one can visit a temple of their choice any time and from anywhere in the country. तो यहाँ पर आप एक बार सर्च करके भी देख लो, जैसे कि कोई भी इस तरीके की चीज़ पढ़ते हो, will hardly take you like temple 360, it will hardly take you 1 to 2 minute कि हम उसको चेक कर लें कि क्या है वो, ठीक है। ये हमने खोला तो यहाँ पे टेम्पल्स वगैरह आ रहे हैं, visit our channel, then home, let's see what do they have in box. <clears throat> अच्छा, ये यूट्यूब चैनल आ गया इनका। ओके, तो यहाँ पे जो अलग-अलग टेम्पल्स हैं आप देख सकते हो। अब आप यही देखिए कि गवर्नमेंट की वेबसाइट है और इस पर व्यूज़ कितने हैं, बहुत ही कम, 6, 1, I don't know why is it so. So ये हो गई आपकी टेम्पल 360 वेबसाइट, ठीक है। फिर नेक्स्ट है NCW, national commission for women launches anti human trafficking cell. So anti human trafficking cell जो है वो लॉन्च करी है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन ने। फिर उसके अच्छा इसमें ये ऐसे पूछ सकते हैं कि किसने लॉन्च करी है, ठीक है। वुमेन की जगह यहाँ पे लिख दें minority, national commission for minority या फिर national commission for S C S T, तो ध्यान रखना वुमेन ने करी है। ओके, फिर है army dedicates first floating hamlet of Srinagar Dal Lake to citizen. The army dedicated the soft launch of Kashmir first floating hamlet on the famous Dal Lake, ठीक है। सो डल लेक पर ये करा गया है।
आ, एक बार इसका फोटो देख लेते हैं, just out of curiosity I just want to see army hamlet Dal Lake. <clears throat> ये I don't know why is it not working. यहाँ पर हम देख सकते हैं इसका फोटो दिया गया है। So you can see, so in a way if you want to remember things, so better रहेगा कि अगर आप लोग उन चीज़ों को सर्च कर लो तो। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं।
द नेक्स्ट है आरपीएफ। आरपीएफ क्या है आपका? So railway protection force conducts month long pan India drive against touts under operation Upalabdh. So touts basically जो ये टिकट वगैरह की कालाबाजारी करते हैं जो लोग, उन्हें कहा जाता है, ठीक है। सो उनके अगेंस्ट में एक कैंपेन चलाया या एक ऑपरेशन चलाया जिसका नाम है ऑपरेशन उपलब्ध। तो ऐसे क्वेश्चंस पूछ लेते हैं ना कुछ, जैसे पिछले महीने मुझे कुछ ध्यान है कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग के अगेंस्ट में आरपीएफ ने एक कैंपेन चलाया था। अगर आपको उसका नाम ध्यान आ रहा हो तो प्लीज़ उसका नाम लिखना, आपका भी रिवीजन हो जाएगा और मुझे ध्यान नहीं आ रहा है तो मुझे भी याद आ जाएगा। आगे देखते हैं, Honourable Vice President Shri M Venkaiah Naidu inaugurates 3 day Rashtriya Sanskriti Mahotsav at NTR stadium. So NTR stadium आपका हैदराबाद में है, वहाँ पर एक 3 दिवसीय राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव जो था उसका इनॉग्रेशन करा हमारे वाइस प्रेसिडेंट एम वेंकैया नायडू ने। सो यही ध्यान रखना, राष्ट्रीय संस्कृति महोत्सव अभी कहाँ हुआ है। फिर उसके बाद है CIC, Central Information Commissioner Uday Mahurkar's office sets new record, disposes 5056 RTI appeals. So Twitter पे उन्होंने ये जानकारी जो है वो साझा करी उदय माहुरकर जी ने, जो कि हमारे कंट्री के सीआईसी हैं, और उन्होंने बताया कि वहाँ पर यानी कि उनके ऑफिस के द्वारा 5000 से भी ज़्यादा आरटीआई अपील्स को अभी डिस्पोज करा गया है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है UP overtakes West Bengal as leading producer of vegetables. तो ये ध्यान रखना है, ऐसे क्वेश्चन स्टैटिक में भी आपने कई बार देखे होंगे कि शुगर केन सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस कहाँ होता है या फिर कॉटन सबसे ज़्यादा प्रोड्यूस कहाँ होती है। तो उसी वे में इस साल सबसे ज़्यादा जो वेजिटेबल्स, वेजिटेबल सब्जियां जिस राज्य ने प्रोड्यूस करी हैं वो है यूपी। सो वेस्ट बंगाल को ओवरटेक करा है। और वहीं पे AP maintains dominance in fruits. तो हमारे कंट्री में सबसे ज़्यादा फ्रूट्स की अगर हम बात करें तो कहाँ पर प्रोड्यूस होते हैं, तो ये होते हैं आपके आंध्र प्रदेश में। फिर नेक्स्ट है Ayush ministry to celebrate Yoga Mahotsav at Red Fort on World Health Day. So World Health Day कब होता है? सेवेंथ अप्रैल को। ये एक डेज का वीडियो बनाया था, वहाँ पे ऐसे याद करने को मैंने बताया था कि हेल्थ का साथ चाहिए। सो हेल्थ का साथ 7 अप्रैल को ये मनाया जाता है, ठीक है। और 10 अप्रैल को क्या होता है? सो होम्योपैथी डे, ठीक है। और 10 और 7 17 को होता है हेमोफीलिया डे, ओके। और वहीं पे 10 के बाद आता है 11, सो 11 को होता है national safe motherhood day, Kasturba Gandhi की इसमें जयंती भी होती है।
तो योगा महोत्सव जो है वो रेड फोर्ट पे मनाया गया वर्ल्ड हेल्थ डे के दिन। देन उसके बाद आता है Tata power commission, Tata power commission solar plant, India's largest single axis tracker system. So Tata power ने अभी एक सोलर प्लांट इंस्टॉल करा है टाटा पावर रिन्यूएबल्स ने। ये इनकी आर्म है जो कि रिन्यूएबल एनर्जी के सेक्टर में काम करती है। 300 मेगावाट का सोलर सोलर प्लांट ढोलेरा गुजरात में सेटअप करा है। ये हमारी कंट्री का largest single single axis solar tracker system है। <clears throat> देन नेक्स्ट है new scheme to set up hobby hubs in Delhi government schools in works. So एक नई स्कीम सेटअप करी जा रही है दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूल्स में जिसका नाम है हॉबी हब्स। सो यहाँ पे क्या होगा, जैसे कि स्कूल जब खत्म हो जाता है, बेसिकली जैसे बारह एक बजे जब स्कूल खत्म हो गया, उसके बाद जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं उनके लिए क्लासेस लगाई जाएंगी, जैसे डांस है, म्यूजिक, आर्ट्स, क्राफ्ट, इन सब के लिए। ओके, फिर नेक्स्ट है department of animal husbandry and dairying launches one health pilot project in Uttarakhand. So हमारे कंट्री का जो एनिमल हस्बेंड्री और डेयरिंग का जो डिपार्टमेंट है, अब आप बताइए कि इसके मिनिस्टर कौन है। सो, मैंने अभी तक लगभग चार या पांच क्वेश्चन पूछ लिए हैं। अगर आप लोग ठीक से वीडियो देख रहे हो तो वन टू थ्री फोर फाइव करके आप लोग नंबरिंग करके आंसर ज़रूर करना क्वेश्चंस का कि हमारे जो एनिमल हस्बेंड्री और डेयरी के मिनिस्टर कौन है। सो, यहाँ पर एक पायलट प्रोजेक्ट लॉन्च करा गया है वन हेल्थ नाम से, कहाँ किया गया है? सो, उत्तराखंड में। देन उसके बाद है UGC University Grants Commission to establish Bhima Bai chair at Delhi University and Guru Ghasidas University in Chhattisgarh. So Delhi University में और गुरु घासीदास यूनिवर्सिटी जो कि छत्तीसगढ़ में है, वहाँ पर यूजीसी ने बोला है कि वो भीमा बाई का जो चेयर है उसको इस्टेब्लिश करेंगे। ओके, इसके अलावा आपने सुना होगा अभी एक नया नेशनल पार्क जो है वो इस्टेब्लिश करने जा रहे हैं, यानी कि बना रहे हैं बेसिकली। गुरु बना रहे हैं, ऐसा नहीं कि नेशनल पार्क थोड़ी ना बनाया जाएगा, नेचुरली है, उसको नोटिफाई कर रहे हैं गुरु घासीदास नेशनल पार्क से, ये भी छत्तीसगढ़ में ही है। ओके, देन नेक्स्ट है cabinet not to distribute fortified rice under central schemes. So fortified rice जो है वो अलग अलग स्कीम्स में प्रोवाइड कराया जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। फिर ये है South Central Railway launches one station one product initiative at six major stations. So one station one product, तो ये आपका उसी तर्ज पर जैसे कि one district one product UP ने शुरू करा है ओडीओपी, जिसकी ब्रांड एम्बेसडर कंगना रनौत हैं, उसी के तर्ज पर हम देख सकते हैं साउथ सेंट्रल रेलवे ने लॉन्च करा है one station one product. Okay, और साउथ सेंट्रल रेलवे जो है इसका हेड कहाँ है, मतलब हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये है आपका सिकंदराबाद में। फिर उसके बाद यहाँ पर देखते हैं AAI, Airport Authority of India, airports provide platform to self help group for promotion of local artisans and products through Avsar scheme. So आपने देखा होगा यदि आप एयरपोर्ट वगैरह पे जाओ तो वहाँ पे काफ़ी सारे आपको आउटलेट्स मिल जाएंगे बड़े बड़े ब्रांड्स के। सो, उसी में ही जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं उनको एक अवसर प्रोवाइड कराया है कि वो अपने सामान को वहाँ पे प्रमोट कर सकें अवसर स्कीम के तहत। सो, ऐसे याद रखना, एयरपोर्ट अथॉरिटी ने एक अवसर दिया है सेल्फ हेल्प ग्रुप को अपने प्रोडक्ट्स को प्रमोट करने के लिए। ओके, Then next है Ministry of Youth Affairs and Sports releases contribution of US dollar कितना 72,000 US dollar to UNESCO fund for elimination of doping in sport. So doping जो है स्पोर्ट्स में होती है, उसको ख़त्म करने के लिए यूनेस्को में फंड प्रोवाइड करा है। सो अलग अलग नेशंस प्रोवाइड करते हैं, तो इंडिया ने लगभग सत्तर हज़ार डॉलर जो है वो प्रोवाइड करे हैं। ओके, द नेक्स्ट है Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia flagged off Dornier, the first made in India commercial flight. So India में कम्प्लीटली इंडिया में बनी हुई पहली कमर्शियल फ्लाइट है ये डॉर्नियर, और इसको हमारे यूनियन सिविल एविएशन मिनिस्टर जो हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया, पहले कांग्रेस में थे, अभी बीजेपी में है ये। सो उन्होंने इसको आ, एक तरीके से फ्लैग ऑफ कराया, यानी कि इसको इनॉग्रेट कराया, हरी झंडी दिखाई है, ठीक है। सो ये पहली कमर्शियल फ्लाइट है जो इंडिया में बनी है। कहाँ से कहाँ तक ये चली? सो डिब्रूगढ़ जो कि असम में है, वहाँ से पासीघाट जो कि अरुणाचल में है, सो असम से अरुणाचल के बीच में ये चली। फिर उसके बाद है after Hyderabad Mumbai recognised as a tree city of India. So ये एफ ए ओ जो है ना आपका फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हेडक्वार्टर है रोम, रोम कहाँ की कैपिटल है? सो ये इटली की है। सो वहाँ पर वहाँ का जो ऑर्गेनाइजेशन है और एक आर्बर डे फाउंडेशन है, इन्होंने मिलकर ये डिक्लेयर करा है कि पहले आपने अगर पिछले साल के Current Affairs पढ़े होंगे तो हैदराबाद को tree city of India declare करा था और अब tree city of world declare करा था, अब मुंबई को भी रिकॉग्नाइज करा है। ओके, फिर उसके बाद अच्छा मुंबई को सिटी ऑफ सेवन आइलैंड्स भी कहते हैं, तो ये भी आप ध्यान रख सकते हो। फिर उसके बाद है Prime Minister Narendra Modi inaugurate प्रधानमंत्री संग्रहालय। तो ये तो हमने शुरू में ही देख लिया था, नेहरू म्यूजियम जो है उसको चेंज करके अब ये कराया है और त्रिमूर्ति भवन में किया गया है, जो कि नेहरू जी जो थे उनका ऑफिशियल रेसिडेंस भी था। फिर उसके बाद nation pays homage to Doctor Bhimrao Ambedkar on his one thirty first birth anniversary. So one thirty first birth anniversary थी, कब होती है? चौदह अप्रैल को। और अभी एक बुक भी लिखी गई है, राजेश तलवार ने आई गेस एक बुक लिखी है, the boy who wrote a constitution, वो भी भीमराव अंबेडकर जी के ऊपर ही है। फिर उसके बाद government launches country's biggest ever quiz, इसका नाम है सबका विकास महाक्विज। सो सबका विकास महाक्विज जो है ये गवर्नमेंट ने लॉन्च करी थी माई गोव डॉट इन पे, और ये अपने कंट्री की अभी तक की सबसे बड़ी क्विज थी, ठीक है। और किसने लॉन्च करी? सो मेटी ने, ministry of electronics and information technology ने। फिर है pan India electronic trading portal e NAM, e NAM जो है इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, इसको छः साल पूरे हो चुके हैं, ठीक है। तो वही यहाँ पर लिखा है, यहाँ पर देखिए इसमें से क्वेश्चन बन सकता है आपका, इस ई नैम को फंड तो कम्प्लीटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने करा है, लेकिन इसको इम्प्लीमेंट किसने करा है, ये आपका डेफिनेटली ये क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। Small farmers agri business consortium ने, small farm small farmers agri business consortium ने इसको इम्प्लीमेंट करा है। ओके, Then next देखते हैं, TCS led consortium bags 550 crore order to deploy 4G gears in BSNL. So BSNL में 4G नेटवर्क को डिज़ाइन करने के लिए, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए, उसको डिप्लॉय करने के लिए टीसीएस लेड एक कॉन्सोर्टियम था, उसने 550 करोड़ का एक ऑर्डर बैक करा है। ओके, देन गवर्नमेंट ने एक ई संजीवनी टेलीकम्युनिकेशन फैसिलिटी करी है at 1 lakh health and wellness centres. So health and wellness centres जो हैं वहाँ पर ई संजीवनी टेली कंसल्टेशन फैसिलिटी को लॉन्च करा है। ओके, तो ये भी ध्यान रखना कि कहाँ पर करा गया है, so health and wellness centres पे करा है। ठीक है, किसने करा है इसको लॉन्च? तो हमारे हेल्थ मिनिस्टर है मनसुख मांडविया, उन्होंने करा है। फिर उसके बाद fortieth edition of Hunar Haat begins in Mumbai. तो ये हर दो दो तीन तीन महीने में होते रहते हैं। बस यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखना कि कौन सी मिनिस्ट्री इसको ऑर्गेनाइज करती है। ये क्वेश्चन आई गेस किसी मॉक टेस्ट में पूछा गया था और वहाँ पे कुछ ऐसा था कि 20-25% लोगों ने ही उसका आंसर करा था। सो, ये अपनी मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स करती है। अब हमको लगता है हुनर हाट है तो हो सकता है ये कल्चर से रिलेटेड हो या फिर स्किल से रिलेटेड हो, ठीक है, तो एम्प्लॉयमेंट वगैरह उससे रिलेटेड हो, लेकिन नहीं, माइनॉरिटी अफेयर्स इसको ऑर्गेनाइज करती है। फोर्टियथ एडिशन इसका मुंबई में हुआ। बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स है, अगर मुंबई में रहते हो तो आपने देखा होगा, नहीं रहते हो एक बार इसको सर्च ज़रूर करना, बहुत ही सुपर प्लेस है ये, like one of the best places in Mumbai और I would say in India. Obviously develop करा गया है, नेचुरल नहीं है, लेकिन बहुत ही अच्छी जगह है। फिर नेक्स्ट है PM Modi unveils 108 feet statue of Lord Hanuman at Morbi in Gujarat. So Morbi नाम की एक जगह है गुजरात में, वहाँ पर भगवान हनुमान जी की एक 108 फीट की प्रतिमा को लॉन्च करा है प्रधानमंत्री मोदी ने। ठीक है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए ये करा गया। अब ये एक प्लान था कि टोटल चार, ये देखिए ना, हनुमान जी चार धाम प्रोजेक्ट। सो इसमें क्या था, चार, चारों दिशाओं में ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ में एक एक हनुमान जी की प्रतिमा को इंस्टॉल करना है। सो पहले शिमला में तो ऑलरेडी करी जा चुकी है, 2010 में करी गई थी। सो ये हो गई नॉर्थ वाली। अब वेस्ट वाली कहाँ पर कर दी, सो गुजरात में। अब ये बाकी की दो भी करी जाएंगी तो आने वाले टाइम में हम पढ़ेंगे इसको। फिर नेक्स्ट देखते हैं, just a second, okay, Parliament passes bill to include Darlong as a sub tribe of Kuki in the ST list of Tripura. So यहाँ पे त्रिपुरा की जो एसटी लिस्ट है उसमें कुकी एक ट्राइब है जिसकी एक सब ट्राइब है दारलोंग। सो अब उसको एसटी लिस्ट में शामिल करा है। तो देखो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि दारलोंग जो है वो कहाँ का एक ट्राइब है, ठीक है, तो वो त्रिपुरा का है। अब ऐसा तो नहीं होगा कि सिर्फ त्रिपुरा में, आसपास में भी होगा, लेकिन चूंकि त्रिपुरा में अभी रिसेंट में नोटिफाई करा है उनको एज अ शेड्यूल्ड ट्राइब, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। फिर आगे देखते हैं, BRO to build world's highest tunnel at 16,580 feet feet to connect Himachal to Ladakh through Shinkula pass. तो यहाँ पे जो एक एक वर्ड लिखा हुआ है आपको वो याद रखना है। शिंकुला पास कहाँ पर है, वर्ल्ड की हाईएस्ट टनल कौन बना रहा है, कितने फीट पे बन रही है, किस जगह को किस जगह से कनेक्ट करेगी, सो हिमाचल को लद्दाख से कनेक्ट करेगी, ठीक है। या फिर यहाँ आप देखो, Which will connect Himachal to Zanskar valley in Ladakh. So Zanskar valley से करेगी, ये भी ध्यान रखना। It will be completed by 2025, 2025 तक ये कंप्लीट हो जाएगी। मैं आपको एक बार सजेस्ट करूँगी कि एक बार आप सिर्फ इसी स्टेटमेंट को कॉपी करके यहाँ से इतना डाल दो, B R O highest tunnel 16,580 feet, तो जो भी इंफॉर्मेशन आ रही है उसको ज़रूर एक बार पढ़ लेना, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, PM participates in the celebration of 400 Prakash Parv of Shri Guru Tegh Bahadur ji at Red Fort. So Prakash Parv जो होता है सिख धर्म में मनाया जाता है। श्री गुरु तेग बहादुर जी का 400वां बर्थ एनिवर्सरी है, ये भी कह सकते हैं। तो पीएम ने इसमें पार्टिसिपेट करा, कहाँ पर हुआ इसका जो कार्यक्रम था वो, सो रेड फोर्ट पर। ओके, फिर जो बोरिस जॉनसन है, इन्होंने एक नई जेसीबी फैक्ट्री जो है बड़ौदा के पास में उसको इनॉग्रेट करा था। सो काफ़ी इनका फोटो वायरल हुआ था, जेसीबी के ऊपर बैठे हुए थे बोरिस जॉनसन, ये आपका इंग्लैंड के प्रधानमंत्री हैं, तो ठीक है, याद रख सकते हो, वैसे तो ऐसा क्वेश्चन नहीं आना चाहिए। फिर उसके बाद हम देखते हैं PM Modi to visit J and K Jammu and Kashmir to participate in Panchayati Raj event. So कब होता है पंचायती राज? तो ये आपका होता है 24 अप्रैल को। और इसी में जो पल्ली पंचायत है सांबा डिस्ट्रिक्ट में, उसको इंडिया की पहली कार्बन न्यूट्रल पंचायत घोषित किया गया, तो ये नाम आप लोग ज़रूर ध्यान रखना, ठीक है। फिर मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने ऑर्गेनाइज करा योग प्रभा एट सफदरगंज एयरपोर्ट, तो सफदरजंग एयरपोर्ट ये भी आपका नई दिल्ली में है। देन हुडको का फिफ्टी सेकेंड फॉर्मेशन डे, सो यहाँ से तो नहीं आना चाहिए क्वेश्चन, ये वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फोर्टी थर्ड जो है एशिया का biggest international food and hospitality fair लगाया गया, एक फूड और हॉस्पिटैलिटी से रिलेटेड मेला हम कह सकते हैं लगाया गया, एशिया का सबसे बड़ा था ये, इसका नाम था आहार 2022। आहार 2022 में तो हुआ है इसलिए आहार, और कहाँ पर हुआ ये? सो न्यू दिल्ली में। अपेडा ने इसको ऑर्गेनाइज करा, agricultural and processed food export, processed food products export development authority APEDA, और किसके साथ में एसोसिएशन करके ITPO India trade promotion organisation, इन्होंने मिलकर आहार फूड फेस्टिवल जो है उसको ऑर्गेनाइज करा, ठीक है। सो, अब ये बिजली उत्सव तो आई डोंट थिंक आएगा। So that's it for part one, ये आप लोगों का Part - 1 हो चुका है। Part - 2 आप लोगों को कुछ ही देर में मिल जाएगा, सो वो भी आप लोग ज़रूर ज़रूर देखिएगा। इसके अलावा आपके जो भी फ्रेंड्स हों जो सिमिलर एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बैंक की हो गया, ठीक है, या फिर इसी तरीके के लेट्स से ई सी जी सी पी ओ का भी एग्जाम दे रहे हैं, उनके साथ में प्लीज़ इस वीडियो को आप लोग शेयर करना। जब वीडियो को ज़्यादा लोग देखते हैं तो ऑब्वियसली मुझे ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है कि मैं वीडियोस बनाऊँ और भी नई चीज़ उसमें इनकॉर्पोरेट करूँ। सो प्लीज़ आप लोग वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा और पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। इसके अलावा पीडीएफ ज़रूर डाउनलोड कर लेना, उससे जितना फ़ायदा होगा उतना शायद वीडियो देखने से नहीं, वीडियो देखने से भी होगा, लेकिन पीडीएफ भी आप लोग ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। So yeah that's it for this video and I shall see you next time. आपका आरबीआई असिस्टेंट एग्जाम जो है उसके उसके लिए आपको बहुत बहुत आई वुड से शुभकामनाएं। पहले तो प्रीलिम्स आपने क्लियर करा है, शुभकामनाएं एज इन वेल विशेस कि आप लोग अच्छे से एग्जाम दीजिए and I wish you all the very best. Bye.